डिस्क्रीट मैथमेटिक्स में आप लोगों का जो लेक्चर अभी लेक्चर का जो टॉपिक था जो चल रहा है सीरीज वो है ट्रीज। तो ट्रीज में हमने काफ़ी चीज़ देखी, बहुत सारे पॉइंट्स हमने देखे और ट्रीज में हमने डिफरेंट टर्मिनोलॉजीज को समझा। उसके बाद ट्रीज में हमें Binary Tree को देखना और समझना है, इसको जानना ज़रूरी होता है क्योंकि एग्ज़ाम में क्वेश्चन जो है इससे पूछी जाती हैं। Binary Tree हो या फिर बाइनरी सर्च ट्री हो या different types of binary tree हो। तो हम लोग आज देखते हैं, सबसे पहले Binary Tree को समझते हैं। जैसे नॉर्मल ट्री अगर होती है, ट्री एक्चुअली क्या होता है, ये हायरार्की हायरार्किकल फॉर्म में डेटा को स्टोर करता है, ठीक है। तो जैसे अगर हम लोग अपने जो फैमिली फैमिली के जो मेंबर्स होते हैं उसको अगर हम लोग देखते हैं तो हायरार्किकल फॉर्म में देखते हैं। जैसे ग्रैंडफादर हो, उसके बाद उसके जो उसके जो सन्स होते हैं वो होते हैं, फिर उसके बाद उसके सन्स होते हैं। तो इस तरीके से हम जो है डेटा को या इंफॉर्मेशन को ऑर्गेनाइज करके हम समझते हैं और ये एक काफ़ी इंफॉर्मेटिव होती है समझने के लिए। तो हम तब जब देखते हैं कि Binary Tree की जो डेफिनेशंस है और उसको कैसे क्रिएट करते हैं और इसके डिफरेंट जो ऑपरेशंस होते हैं वो सब सारी चीज़ें को समझते हैं। इसमें नॉर्मल ट्री की जब हम बात करते हैं तो उसमें बहुत सारे जो नोड से जो ब्रांचेस निकलते हैं, तो लेकिन Binary Tree में जो है इसकी जो प्रॉपर्टीज कुछ अलग है नॉर्मल ट्री से। जैसे पहले डेफिनेशन देखते हैं, Binary Tree होता क्या है। तो it is a hierarchical data structure in which each node has at most two children, that is left child and right child. Binary tree भी एक तरह का ट्री है जो हायरार्किकल डेटा स्ट्रक्चर को के फॉर्म में डेटा स्टोर करता है और जिसमें हर एक नोड का कम से कम एटमोस्ट टू चिल्ड्रन, मैक्सिमम जो है वो दो चिल्ड्रन ही होगा, एक लेफ्ट चाइल्ड होगा और एक राइट चाइल्ड होगा, ठीक है। तो दो से ज्यादा नहीं होगा, एक लेफ्ट होगा और एक राइट होगा। और इसी तरीके से लेफ्ट राइट करते हम जो है Binary Tree को क्रिएट करते हैं। ओके, एक यहाँ पे ट्री हमने यहाँ पे दिखाया है डिजाइन करके, आप देखें यहाँ पे एक सबसे जो टॉप में है ये रूट नोड है, ये क्या है, रूट नोड है, ठीक है। उसके लेफ्ट में एक यहाँ पे इसके चाइल्ड नोड है और इसके राइट में है, तो ये लेफ्ट नोड हो गया, ये राइट हो गया। उसके बाद यहाँ देखेंगे अगर ये लेफ्ट है तो इसके लेफ्ट में ये वाला हो गया और इसके लेफ्ट राइट में ये हो गया, राइट। फिर इसके लेफ्ट में ये हो गया, इसके राइट में ये हो गया। इस तरीके से एक Binary Tree होता है। अब जब हम देखेंगे different types of binary tree को तो हम उसमें जानेंगे कि फुल बाइनरी क्या होता है, कंप्लीट Binary Tree क्या होता है, different types of binary tree होते हैं। आ, लेकिन पहले हम बाइनरी ट्रीज की कुछ और पॉइंट्स को देख लेते हैं कि Binary Tree होता क्या है।
अब यहाँ पे देखते हैं Binary Tree के जो प्रत्येक नोड होते हैं, यानी ईच नोड क्या कंटेन करता है। सबसे पहला जो है पॉइंटर जो है लेफ्ट सब ट्री होता है और दूसरा क्या होता है राइट सब ट्री होता है, ठीक है। और एक नोड में क्या क्या होता है, लेफ्ट सब ट्री के लिए पॉइंटर होता है, वो लेफ्ट सब ट्री को कंटेन करेगा। दूसरा क्या है, उसी में नोड में राइट सब ट्री के लिए पॉइंटर होगा, वो राइट सब ट्री को कंटेन करेगा। और बीच में जो होता है वो एक्चुअली डेटा होता है, ठीक है। जैसे डायग्राम में आप देखें, यहाँ पे एक नोड है, इसमें ये वाला जो पॉइंटर है ये लेफ्ट सब ट्री को होल्ड करेगा और ये वाला जो पॉइंटर है ये राइट सब ट्री को होल्ड करेगा और बीच में जो है ये डेटा है, ओके। अब यहाँ जब ये रूट नोड का जो ये मामला खत्म होता है तो फिर हम लेफ्ट, सब, लेफ्ट सब ट्री की तरफ जाते हैं। ध्यान रहे जो भी नोड होगा सबसे पहले लेफ्ट में जाएगा, then right में जाएगा। जब हम लेफ्ट सब ट्री में आते हैं तो यहाँ पे फिर एक नोड हुआ, इसकी अगर इसके बाद कोई अगर एलिमेंट है, नोड है, तो लेफ्ट में जाएगा पहले, तो लेफ्ट में गया तो इसकी इंफॉर्मेशन यहाँ है और इसके बाद कोई नोड नहीं है तो क्या होगी ये, इस यहाँ पे कोई पॉइंटर नहीं है, ठीक है ना, यानी कि कोई इसके बाद लेफ्ट सब ट्री भी नहीं, राइट सब ट्री भी नहीं है। वापस हम बी में आते हैं, जो इन्फॉर्मेशन इसके राइट में देखते हैं कोई नोड है नहीं है, तो यहाँ क्या दिखा रहे हैं हम कि इसके राइट में कोई भी नोड नहीं है, इसलिए यहाँ पे कोई पॉइंटर नहीं है। फिर हम देखते हैं टॉप में आते हैं राइट, जो नोड एक्चुअल नोड होता है, रूट, रूट नोड है, उसके राइट में हम देखते हैं यहाँ भी एक नोड है जो सी है, लेकिन इसके लेफ्ट और राइट में कोई भी सब ट्री नहीं है, इसलिए ये कोई पॉइंटर को कंटेन नहीं करेगा। तो इस तरीके से एक नोड होता है वो लेफ्ट सब ट्री को पॉइंटर को कंटेन करेगा और राइट सब ट्री को करेगा, और एक इसका जो एक्चुअल डेटा वो होता है, ओके। अब जब हम बात करते हैं टर्मिनोलॉजी की कि Binary Tree के टर्मिनोलॉजीज वही होते हैं जो आपने जो नॉर्मल ट्री के लिए जो टर्मिनोलॉजी पढ़ा वही है, रूट जैसे, उसके बाद एज हो गए, ठीक है ना, उसके बाद इसकी हाइट है, इसकी, उसके बाद इसकी डेप्थ, जो मैंने आपको बताया था अपने ट्री के जो फर्स्ट या सेकंड लेक्चर में डिफरेंट टाइप्स ऑफ टर्मिनोलॉजीज को हम जो हम लोगों ने जो देखा वही टर्मिनोलॉजी यहाँ पे भी यूज किया जाता है, वही चीजें हैं, ठीक है। अब जब हम Binary Tree को आगे बढ़ते हैं समझने के लिए तो इसमें इसकी हम एडवांटेजेस भी देखते हैं, इसकी एप्लीकेशंस को भी देखते हैं, इसकी ऑपरेशंस को भी देखते हैं और इसमें क्या-क्या चीज़ हम कर सकते हैं। तो आज के लेक्चर में हम एडवांटेजेस तक ही देखेंगे, उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में हम देखते हैं इसकी क्या प्रॉपर्टीज है, एडवांटेजेस क्या है, वो सारी चीज़ को हम देखेंगे, या डिफरेंट टाइप्स ऑफ जब हम ट्रीज Binary Tree पढ़ेंगे तो उसमें वो सारी चीज़ें आ जाएगी। तो सबसे पहले क्या है इसमें, reflects structural relationship in the data. That means जो डेटा जो होता है, डेटा के बीच में जो रिलेशनशिप, स्ट्रक्चरल रिलेशनशिप, वो उसको एस्टैब्लिश करता है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं provide efficiency for inserting and searching elements. चूँकि जब Binary Tree की हम जब डिफरेंट टाइप्स पढ़ेंगे तो वहाँ हमको देख, मिलेगा, देखने को मिलेगा कि जो इसकी एफिशिएंसी है इंसर्टिंग और सर्चिंग एलिमेंट्स की, ये बहुत बढ़िया होता है।
इजीली हम जो है डेटा को इंसर्ट कर सकते हैं, एलिमेंट को फाइंड कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है trees are very flexible data. That means जो डेटा होता है काफ़ी फ्लेक्सिबल होता है, जब चाहे जहां से इसको स्टोर कर सकते हैं। उसके बाद है रिप्रेजेंट हायरार्कीज, क्योंकि इसमें हायरार्किकल फॉर्म में यानी कि ट्री के फॉर्म में सबसे टॉप में होगा, टॉप टू बॉटम बॉटम जाता है, उस फॉर्म में ये डेटा स्टोर होता है। इसकी सबसे जो बेस्ट एग्जांपल होती है वो फैमिली ट्री होती है। फैमिली ट्री के बारे जब भी हम जानेंगे तो अगर हम अपनी पेरेंट्स या फिर ग्रैंड पेरेंट्स के टॉप से अगर हम बनाना चाहें तो ग्रैंड पेरेंट्स हमारे लिए रूट नोड हो जाती है। उसके बाद उसके जो जितने भी सन्स या डॉटर्स होते हैं वो उसकी पेरेंट चाइल्ड नोड होती है, लेकिन उसके नीचे वालों के लिए वो पेरेंट नोड हो जाती है। इस तरीके से हम जब हम फैमिली ट्री बनाते हैं तो वो एक तरह का ट्री होता है। Binary Tree तो नहीं है, लेकिन वो इस हायरार्किकल फॉर्म में डेटा को स्टोर करता है। लेकिन ध्यान रहे जो Binary Tree होता है उसमें या तो ज़ीरो या तो कोई भी नोड नहीं होगा या दो होगा, कम से कम क्या होगा, दो नोड होगा। तो ये ध्यान रहे। और फिर इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट लेक्चर में इसकी जो जो different types of Binary Tree होती है उसको हम देखते हैं, उसको समझते हैं। Thank you very much.